Hello and welcome students, this is Sanat sir. आज के इस लेक्चर में हम लोग बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का जो सेकंड चैप्टर है हमारा, that is promotion of business, उसको पढ़ने वाले हैं। तो आइए लेक्चर को स्टार्ट किया जाए। देखिए, सबसे पहला जो हमारा टॉपिक आता है that is promotion of business. आखिरकार बिजनेस के प्रमोशन से क्या मतलब है? देखो, आप लोग पहली बात ये कंफ्यूज मत होना कि प्रमोशन हो रहा है तो मतलब किसी तरीके से बिजनेस को हम वो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं जिससे बिजनेस का मार्केट में एडवर्टाइजमेंट हो रहा है, बिजनेस को लोग जान रहे हैं। प्रमोशन का मतलब बिल्कुल वो नहीं होता है। बिजनेस में प्रमोशन का कंसेप्ट कुछ और ही होता है। क्या होता है, आइए उसको डिटेल में देखा जाए। देखो, promotion means the act of taking steps for the formation of something. Promotion यहाँ पे बिजनेस में, इनफैक्ट अगर मैं आपको बताऊँ तो ये, अ, बिजनेस लॉ का लैंग्वेज है और यहाँ पे प्रमोशन से रेफर है कि जब हम कुछ नया करने के लिए कुछ कदम जब हम बढ़ाते हैं, हम कुछ नया करना चाह रहे हैं और उसके, अ, उस चीज़ को क्रिएट करने के लिए हमने कुछ स्टेप्स उठाए हैं जिससे जो हम क्रिएट करना चाह रहे हैं उसके क्रिएशन का प्रोसेस हो सके, स्टार्ट हो सके। Thus promotion of a business enterprise refers to the act and process of establishing a new business unit. तो यहाँ पे बिजनेस एंटरप्राइज, अ, के रेफरेंस में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ हमको उसका प्रमोशन का मतलब होता है कि वो जितने भी स्टेप्स हम लेते हैं जिससे हम एक नया बिजनेस यूनिट को सेट कर सकें, तो वो कहलाता है हमारा business promotion. The person who conceives a business idea and takes steps to implement it is known as promoter और एंटरप्रेन्योर। तो जिस बंदे का ये आइडिया होता है कि बिजनेस का जो आइडिया होता है कि भाई हम एक ये बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो ये आइडिया सपोज मेरे दिमाग में आया तो मैं क्या कहलाऊंगा, प्रमोशन, मैं प्रमोटर कहलाऊंगा। ठीक है। The promoter has to act both as a mother and a midwife because it is he who faces various difficulties, that is bears the labor pain to bring the new enterprise into existence and bring it up into a successful venture. तो जैसे धरती पे, अ, अगर, अगर हम, अ, अगर न्यू लाइफ बॉर्न होती है तो जो मदर होते हैं उन्हें सारा दुख तकलीफ वगैरह फेस करना पड़ता है, उन बिना उनके, अ, न्यू लाइफ क्रिएट नहीं हो सकते हैं। उसी तरीके से जब नया बिजनेस जब क्रिएट होता है तो उससे जुड़ी जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं, जितने भी उसके स्टेप्स होते हैं, ये सब किसे फेस करना पड़ता है, इसे फेस करना पड़ता है, उसका नाम क्या है हमारा, प्रमोटर। तो I think you have understood the concept of promoter. The promoters first of all conceives an idea to start a particular business enterprise, assembles and coordinates various factors of production, that is main machines, money and materials. देखो, अ, प्रमोटर का चूंकि आइडिया उसी का है तो बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए जितनी भी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है उसको अरेंज करना भी उसी का ही काम होता है। तो जो चार चीज़ें हमें चाहिए होती हैं उसे हम फोर एम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसे? Four M. फोर एम का मतलब क्या हुआ? Main, machine, money and materials. And then give birth to a new unit. और इन्हीं सब चीज़ों की मदद से हम अपना नया बिजनेस यूनिट क्रिएट कर पाते हैं।
आप एक एग्जाम्पल, एक रियल लाइफ एग्जाम्पल लेके हम इसको समझते हैं। जैसे मान के चलो कि इंडिया में कोई बिजनेस, कोई लड़की है, कोई वीमेन है जो राधिका नाम से, जिसे अपना आ, आ, पिकल का बिजनेस, अचार का बिजनेस स्टार्ट करना है। लेकिन हम जब बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो हम रैंडमली जाके तो पैसा इन्वेस्ट नहीं कर देंगे ना, कैसे ठीक है बिजनेस करना है चलो पैसा लगा देते हैं। उसके पहले के कुछ स्टेप्स होते हैं। जैसे पहले वो देखिए कि यार मैं जो पिकल बेचना चाहती हूँ वो हमारे एरिया में पॉपुलर है भी कि नहीं है, वो बिक भी रहा है कि नहीं बिक रहा है। तो इस स्टेप को कहा जाता है आइडेंटिफाइंग बिजनेस अपॉर्चुनिटी। इसका मतलब होता है कि मैं जो बिजनेस करना चाह रही हूँ क्या उसका अपॉर्चुनिटी है भी कि नहीं है, क्या अचार खाने वाले लोग है भी कि नहीं है, क्या लोग को डिमांड है कि नहीं है। आप आंख बंद करके तो नहीं पैसा लगा दोगे ना, क्योंकि बिजनेस में तो बहुत ह्यूज कैपिटल यूज होता है। तो यही दिखता है कि हाँ, राधिका ने देखा कि होममेड और प्रिजर्वेटिव फ्री पिकल्स की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, लोग जेन्युइन प्रोडक्ट्स चाहते हैं जिसमें प्रिजर्वेटिव्स नहीं हो, नेचुरल या देखते हो आप ऑर्गेनिक तरीके से जो चीज़ें बनाई गई हुई हैं उनकी डिमांड है। तो उसने डिसाइड किया ठीक है डिमांड तो है तो चलो मैं बनाना स्टार्ट करूँगी। उसके बाद बिजनेस यूनिट को करने के लिए, करने के प्रोडक्शन करने के लिए आपके पास रिसोर्सेज तो चाहिए, आपको कैपिटल चाहिए, आपको इंग्रेडिएंट चाहिए, आपको मशीन्स एंड इक्विपमेंट्स चाहिए, आपको जार्स, यूटेंसिल्स, ऑयल, ये सब चीज़ें चाहिए। तो इसका भी तो अरेंजमेंट आपको करना ही होगा। देन लीगल फॉर्मेलिटी, चूँकि मैं कंपनी बनाने का सोच रहा हूँ, ठीक है, तो मेरे बिजनेस का रजिस्ट्रेशन मुझे कराना पड़ेगा, ठीक है। और चूंकि खाने पीने का अगर मैं सामान बना रहा हूँ तो F S S I food sample food safety and standard authority of India, इसके पास परमिशन लेना पड़ेगा। आप कंपनी बनाने का सोच रहे हो तो आपको registrar of the company, R O C company act के हिसाब से आपकी कंपनी को क्रिएट करना पड़ेगा, उसके लीगल फॉर्मेलिटीज़ को फुलफिल करना पड़ेगा। क्लियर। जब ये सारे प्रोसेस हो जाएंगे तो हम क्या करेंगे, फिर प्रोडक्ट का डेवलपमेंट, हम जो प्रोडक्ट बनाना चाह रहे थे उसका डेवलपमेंट स्टार्ट करेंगे। तो राधिका ने क्या किया, Radhika experiments with different recipe and finalizes a few popular flavours, ठीक है। Ensures quality control by maintaining hygiene and consistency in taste. तो ये स्टेप क्या हो गया, प्रोडक्ट को डेवलपमेंट। और जब प्रोडक्ट का डेवलपमेंट हो गया तब हम क्या करेंगे, मार्केटिंग और सेल्स करेंगे ताकि हमारे प्रोडक्ट का बिक्री हो, ज़्यादा ज़्यादा लोग उसे खरीदें। तो इसमें क्या आएगा, ब्रांडिंग आएगा, एक ब्रांड नेम होगा। ऑनलाइन मार्केट में भी हम अपने बिजनेस प्रोडक्ट को लॉन्च करेंगे, लोकल मार्केट में भी हम लोगों को क्या करेंगे, जाएंगे, बोलेंगे कि रिटेलर्स को कि आप हमारे प्रोडक्ट को भी आप परचेज करो। तो इससे क्या हुआ, ये ये सारे स्टेप्स आप देख रहे हो, ये सब किसके स्टेप्स हैं, ये सब प्रमोशन के स्टेजेस कहलाते हैं। उसके बाद जब बिजनेस का डिमांड बढ़ जाएगा तो हम क्या करेंगे, स्केलिंग स्केलिंग अप करेंगे, मतलब प्रोडक्शन को और एक्सपैंड करेंगे और ज़्यादा मार्केट में अपने प्रोडक्ट्स को हम लॉन्च करेंगे। तो ये कहलाता है स्केलिंग अप। तो ये सारे स्टेप्स फॉलो करके राधिका ने अपना होममेड पिकल बिजनेस काफ़ी अच्छा सेटल कर लिया। तो ये क्या कहलाया, यही पूरा स्टेज किसका पार्ट हो गया, प्रमोशन का। तो I hope this is clear to you.
अब ये तो मैंने आपको एक शॉर्ट फॉर्म में बताया था, ठीक है, लेमन लैंग्वेज में, लेकिन इन डिटेल अगर देखा जाए तो ये टोटल प्रोसेस होते हैं किसमें, बिजनेस यूनिट को स्टैब्लिश करने के लिए। पहला है आपका selection of line of business, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। Preparation of feasibility of project report, feasibility report में हम प्रोजेक्ट रिपोर्ट फिजिबिलिटी में हम देखते हैं कि वो रिसर्च हम करते हैं, मतलब काफ़ी सारे स्टेप्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं कि हमारे प्रोडक्ट का डिमांड होगा कि नहीं होगा, कितने पैसे लगेंगे, क्या क्या प्रोसेस हैं। तो आप एक ओवरऑल एक आइडिया बिल्डअप करते हो, आगे के स्टेप्स हम करने वाले हैं उसमें हमें क्या क्या प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। Choice of forms of business organization, भाई आप सोल प्रोप्राइटरशिप बनाओगे, आप पार्टनरशिप बनाओगे, आप कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाओगे, कंपनी बनाओगे, एच यू एफ बनाओगे, क्या बनाओगे, तो ये सब चीज़ें आपको सोचनी पड़ेंगी। फाइनेंसिंग द प्रोपोजिशन, उसके बाद हम बिजनेस को हम फाइनेंस करने का सोचेंगे कि क्योंकि उसे हमें उसमें हमें फिर पैसे की ज़रूरत होगी, तो फिर इसमें क्या होगा, पैसे हम कहाँ से रेज करेंगे, हम डेप्ट फंड डेप्ट यूज करेंगे या इक्विटी यूज करेंगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम हमारी स्टेप का ये पार्ट होती हैं। देन बिजनेस का हमारा लोकेशन कहाँ होगा, किस एरिया में, रूरल में, अर्बन में, सेमी रूरल में, तो ये सब चीज़ें आपको देखनी होंगी। टाउन के मिड में आपका हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। देन साइज, कितना बड़ा प्लांट लगाएंगे, मतलब पहले हम ऑन पहले अगर हमारे पास आ, हमारा काम अगर चल जाएगा तो हम फिर स्मॉल यूनिट से ही काम कर लेंगे। क्लियर क्लियर। फिर हमारा प्लांट का लेआउट हम बनवाएंगे कि हमारा प्लांट, जैसे जो बहुत सारे एक्सपर्ट्स होते हैं वो प्लांट का मतलब लेआउट बनाते हैं कि प्लांट करेंगे तो आप वो देखना कि बहुत से प्लांट का एक फैट सेटअप बनेगा, उसमें स्टोरेज कहाँ रहेगा, वेयर हाउस कहाँ रहेगा, उसमें बहुत सारे इक्विपमेंट्स होते हैं, उनको हम कैसे सेटल करेंगे, तो ये सब चीज़ें बनवानी होती हैं। जैसे आप घर का एक नक्शा बनाते हो ना, घर बनाने के टाइम पे सेम वैसा ही लेआउट भी यहाँ बनेगा। फिर कितना हमें लेबर फोर्स, कितने लोग हमें चाहिए होंगे। अब लेबर फोर्स को आइडेंटिफाई करने के लिए फिर हम क्या करते हैं, वर्क फोर्स और वर्कलोड एनालिसिस करते हैं। ये आपने पढ़ा होगा, वर्क फोर्स और वर्कलोड एनालिसिस ये किया जाता है। उसके बाद anticipate and complete the procedural formalities. अब देखो जितने भी फॉर्मेलिटीज़ होंगे, लीगल फॉर्मेलिटीज़ होंगे, प्रोसीड्यूरल फॉर्मेलिटीज़ होंगे, तो ये सारे ये हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, तो मैं आपको आगे ज़्यादा डिटेल में समझाऊंगा, बट मोटा मोटी आप ये समझो जितने भी तरीके के फॉर्मेलिटीज़ होंगे जो कंपनी बनाने के लिए हमें करने पड़ेंगे, चाहे वो लीगल फॉर्मेलिटीज़ हों, चाहे वो प्रोसीडर मेथड वाले हों, उन सबको हम पूरा कंप्लीट करेंगे। देन बिजनेस को लॉन्च करना, बिजनेस में हमारा यूनिट सेट हो गया, हम अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करेंगे। उसके बाद टैक्स प्लानिंग, भाई जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, आप यहाँ वर्कर्स काम कर रहे हैं तो उनके लेबर लॉ के में उन्हें रजिस्ट्रेशन करना होगा, उन्हें सैलरी वगैरह वेजेस देनी होंगे, तो ये सब चीज़ें उसमें इंक्लूड हो जाती हैं। देन है कंप्लीशन ऑफ लीगल फॉर्मेलिटीज, वही बात मैंने कहा जीएसटी का काम हो गया, लेबर लॉ का, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, तो ये सारे प्रोसेस के कानून के अंदर, कंपनी एक्ट के अंदर में रजिस्ट्रेशन, ये सारी चीज़ें हम इसमें करते हैं। And then machines and equipments required, ये actually size of the propose unit के बाद ही था। तो मशीन्स एंड इक्विपमेंट्स हम जो प्रोडक्शन करेंगे उसके लिए कैसी मशीन्स चाहिए, क्या क्या मशीन्स चाहिए, इक्विपमेंट्स कितने चाहिए होंगे, ये सब एक एस्टिमेट बनाना होगा। तो मोटा मोटी ये कंसिडरेशन हम जब न्यू बिजनेस यूनिट सेट करते हैं तो वहाँ पर हमें इन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है।
आइए, promotion may be undertaken for any of the following purposes. देखो प्रमोशन सिर्फ और सिर्फ कंपनी सेटअप करने के लिए ही नहीं होती है, और भी चीज़ों के लिए होती है। किन चीज़ों के लिए? देखो एक तो आपने समझा कि न्यू बिजनेस यूनिट को आ, हम स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तब तो हमें प्रमोशन करना पड़ेगा। उसके अलावा हमारा पहले से ही एक यूनिट था, हम एक और नया यूनिट लॉन्च कर रहे हैं या उसको एक्सपेंड कर रहे हैं, और तो फिर उसको एक्सपेंड कर रहे हैं, नए एरिया में जा रहे हैं, नए लोकेशन में जा रहे हैं, तो फिर आपको वहाँ प्रमोशन के स्टेप करने पड़ेंगे। हमारे पास एक बिजनेस यूनिट था, हीरो था, और होंडा के साथ मर्ज होकर नई एंटिटी बन गई, ठीक है, तो उसके लिए फिर आपको प्रमोशन करना पड़ेगा। तो ये तीन स्टेप्स होते हैं, तीन अलग अलग जगह होते हैं जहाँ पे प्रमोशन की हमें आवश्यकता पड़ती है। क्लियर? अब प्रमोशन में कितने तरह के स्टेजेस हैं? देखो प्रमोशन में चार हैं। पहला discovery of idea, investigation and verification, assembling, financing the proposition, जो कि मैंने आपको ऊपर में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। आओ एक बार इसको और डिटेल में देखा जाए। Discovery of idea, the discovery of an idea is the initial stage in promoting a concept. It involves identifying a unique and valuable solution और concept that addresses a specific need of problem. कि कोई एक प्रॉब्लम आपने देखा, देखो जो प्रमोटर होता है वो क्या देखता है कि मार्केट में डिमांड कैसी है, प्रॉब्लम क्या है, लोगों को क्या चीज़ों की आवश्यकता है जो उन्हें नहीं मिल रही है, तो उस चीज़ को हम ऑफर करें। तो पहली बात ये जेन्युइन नीड, उस चीज़ की उस चीज़ की लोगों की ज़रूरत होनी चाहिए, तब तो लोग आपका प्रोडक्ट को खरीदेंगे। तो पहले ये चीज़ फाइंड आउट करना। The, this process often starts with brainstorming, research market trends and analyzing gaps in existing solution. अब क्या होता है, हम उसके लिए एनालाइज करते हैं कि देखो मार्केट में तो पहले से चीज़ें चल रही हैं, मार्केट में पहले से चीज़ें चल रही हैं, अब यहाँ पे ये ये प्रॉब्लम्स लोगों को फेस करने पड़ रहे थे, तो हम कैसे इस चीज़ को हम सॉल्व कर सकते हैं, तो इस चीज़ को आइडेंटिफाई करना, तो इसी को हम ब्रेन स्टॉर्मिंग करते हैं। मार्केट में क्या ट्रेंड चल रहा है, लोग क्या ऐसे सामान को यूज़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, कितना डिमांड है, कितना सेल्स हो जाता है, तो ये सब हम चीज़ें पहले कर लेते हैं। By observing industry's challenges, customers feedback and emerging technologies, innovators can pinpoint opportunities for new ideas. Customer से फीडबैक लेते हैं, मार्केट में जाते हैं, देखते हैं कि क्या चैलेंजेस आ रहे हैं, क्या इस तरह की प्रॉब्लम्स आ रहे हैं लोगों को, तो फिर उसका सॉल्यूशन कैसे किया जा सकता है। The discovery phase is crucial as it sets the foundation for all subsequent all subsequent steps in the promotion process. तो डिस्कवरी प्रोसेस क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है, ठीक है। आप समझो कि वहीं से आपको आइडिया मिलेगा काम करना है कि नहीं करना है। Clear? Then we have investigation and verification. They are crucial steps in promoting an idea. Investigation involves thorough research to gather detailed information about the idea, its potential market and competitors. This step ensures that the concept is viable and has unique value proposition. देखो इन्वेस्टिगेशन में अगेन वही हो गया कि हम उसको और थॉरो देखते हैं। देखो डिस्कवरी में का कुछ स्टेप इन्वेस्टिगेशन और वेरिफिकेशन में आ जाता है कि हमने जो इन्फॉर्मेशन गैदर गैदर किया था हम उसको मार्केट में जाके हम उसको आइडेंटिफाई करते हैं। देखो मैंने मुझे तो अपने हिसाब से पता चला था कि यहाँ पे लोगों को ना आम का अचार अच्छा ढंग का नहीं मिलता है और बहुत ज़्यादा डिमांड है, तो एक्चुअल में फिर हम जाके क्या करेंगे, वेरीफाई करेंगे कि मैंने खुद से जो डेटा कलेक्ट किया था वो क्या कितना सही है। तो मार्केट में जाना, लोगों से बातचीत करना, जो डिस्ट्रीब्यूटर्स होंगे, जो रिटेलर्स होंगे, जो उस चीज़ का बिजनेस कर रहे हैं, उनसे फीडबैक लेना, तो ये सब हमारा उसमें इंक्लूड होता है। Verification involves validating the gathered information, testing assumptions and ensuring that the idea is practical and feasible. ठीक है, तो वेरिफिकेशन में ये देखा जाता है कि आइडिया फिजिबल है, ये लोगों को आ, मतलब हमारा जो आइडिया है वो चलेगा, वो प्रैक्टिकल है। मतलब कई बार क्या होता है कि आइडियाज़ तो बहुत सारे आते हैं लेकिन प्रैक्टिकली लगता है कि नहीं यार ये तो सही नहीं रहेगा। क्लियर। अब आप मान के चलो कि मैंने सोचा कि यार देखो बच्चों को क्लासेस की ज़रूरत है और चलो ठीक है मैं क्लासेस लॉन्च करना स्टार्ट करता हूँ। फिर क्लासेस मैंने लॉन्च किया तो मैंने उसकी प्राइसेस रख दी। मैंने सोचा कि यार मेरा मेरा प्रोडक्ट, मैंने सोचा कि यार लोग तो पढ़ाई लिखाई की चीज़ है तो मतलब मैं उसकी फ़ीस रख देता हूँ दस पंद्रह हज़ार रुपये। फिर क्या प्रैक्टिकली कोई दस पंद्रह हज़ार रुपये मुझे देना चाहेगा? तो मुझे प्रैक्टिकल नहीं लगा कि नहीं भाई इतने पैसे तो यहाँ नहीं लगते हैं। उसी तरीके से देखो आप नेटफ्लिक्स जब लॉन्च हुआ था इंडिया में तो नेटफ्लिक्स ने पावर के जो जो प्लान थे, आपको याद होगा नेटफ्लिक्स के जो जितने भी प्लान्स आते थे वो काफ़ी महंगे थे। लोगों को पता था कि नेटफ्लिक्स को ये पता था कि इंडिया में तो ओ टी टी प्लेटफॉर्म बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, लेकिन उसने प्राइसेस इतनी ज़्यादा स्टार्टिंग में रखी थी कि वो बंद होने की नौबत आ गई थी। बाद में उसने क्या किया, लॉन्च किया, मतलब कम प्रोडक्ट वाले प्राइसेस, कम प्राइस में उसने लॉन्च किया, तभी वो मार्केट में टिक पाया। तो यही चीज़ हो जाता है, ठीक है। या आपने सही से इसको एनालाइज नहीं किया, आपका मार्केट खराब हो गया, आपका बिजनेस डूबने की कंडीशन आ गई थी। Clear. Then we have assembling. Assembling का मतलब क्या होता है कि अब हम जो भी हमारे रिसोर्सेज थे, मैंने सब आइडेंटिफाई कर लिया, काम हो गया, चलो ठीक है, अब रिसोर्सेज को गैदर करना। तो असेंबलिंग का मतलब क्या हो गया, असेंबल करना, अरेंज करना कि जितने भी हमारे रिसोर्सेज हैं हम उनको गैदर करें। अब कितने तरीके के रिसोर्सेज होते हैं, चार। मैंने आपको पहले बताया था फोर एम होते हैं। फोर एम हमारे क्या क्या है, मेन, मटेरियल, मशीन्स, मनी, ठीक है, एंड मेथड। तो इन सभी चीज़ों को भाई बिना इनके तो काम होगा नहीं, जिसको आप फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन करते हैं और मैनेजरियल एबिलिटी भी। तो ये इन सभी चीज़ों की हमें आवश्यकता पड़ती है। एक दो तीन चार पाँच हो गया, ठीक है। तो फाइव एम भी होता है, कई जगह फोर एम भी बोला जाता है। While these resources may not be physically gathered at this point, contracts and agreements should be in place to ensure the their availability when needed. अब देखो क्योंकि अभी कंपनी तो चालू नहीं हुई, लेकिन हम पहले से लोगों से बातचीत करके हम फाइनलाइज करने लगते हैं कि देखो जैसे ही स्टेप हमारा प्रोसेस हो, जैसे ही हमारी कंपनी का रजिस्ट्रेशन हो जाए, हमारा बिजनेस चालू हो, हमारे पास हमारा प्रोडक्शन होने में डिले नहीं हो। मतलब ऐसा नहीं है कि मान लो कि जब सब काम होगा फिर हम गए सप्लायर से बात कर रहे हैं, हम लेबर खोजना स्टार्ट किए, तब हमारा प्रोसेस में काफ़ी डिले हो जाएगा। तो इसलिए ये सारे प्रोसेस हम पहले ही करके रेडी रख लेते हैं। Clear.
Then we have financing. भाई फाइनेंसिंग में तो पैसा चाहिए होगा ना, क्योंकि ह्यूज अमाउंट ऑफ पैसा लगेगा। अब आप पैसा लोन में लोगे, आप इंटरनल फंड इन्वेस्टमेंट लोगे, आप मतलब देखो बहुत तरह के फंडिंग मेथड होते हैं। यहाँ पे एक नाम होगा एंजल फंडिंग, मेरे ख्याल से मैं सोचा था आप लोग को एक्सप्लेन करूँगा, चलो इस पर नहीं दिया हुआ है। अब जैसे आप देखते हो ना शार्क टैंक इंडिया में इन्वेस्टर्स आते हैं बहुत सारे, तो शार्क टैंक इंडिया में आते हैं वो क्यों पैसा लेने आते हैं ना, फाइनेंसिंग का स्टेप है। तो एंजल फाइनेंसिंग टर्म आता है कि एंजल फरिश्ता बन के आया हमारे लिए, ठीक है। तो एंजल फाइनेंसिंग होते हैं ना जो नए नए बिजनेसेस होते हैं, स्टार्टअप होते हैं, जिनका काफ़ी रिस्की होते हैं, मतलब वो चलेंगे नहीं चलेंगे कोई गारंटी नहीं, क्योंकि उनका कोई बैकग्राउंड नहीं है, और जो लोग चला रहे हैं वो भी फर्स्ट टाइमर्स हैं, न्यू हैं, उन्हें बिजनेस का आइडिया नहीं है। तो उन लोगों में रिस्की बिजनेसेस में जो इन्वेस्ट करते हैं उन्हें एंजल फाइनेंसिंग कहा जाता है, ठीक है। तो ये कहलाता है फाइनेंसिंग। देखो मेन फाइनेंसिंग में हम ये देखते हैं कि डेप्ट और इक्विटी, आप मोटा मोटी यही समझो कि डेप्ट और इक्विटी के माध्यम से हम फाइनेंसिंग करने का देखते हैं कि हम डेप्ट से पैसा रेज करें, इक्विटी से। आपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा डेप्ट और इक्विटी में क्या है। अगर आपको नहीं पता तो आप चैनल में आप इसका वीडियो मेरा जरूर देख लेना, ठीक है, मैंने डाला हुआ है सोर्सेज ऑफ फाइनेंस में, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ प्रमोटर्स हमारा अलग टॉपिक है, that is types of promoter. देखो प्रमोटर्स के भी अलग अलग टाइप होते हैं, जैसे आपने पढ़ा ना पार्टनर्स, पार्टनर्स के भी अलग अलग टाइप होते हैं, sleeping partner, active partner, dormant partner, nominal partner. उसी तरीके से यहाँ भी प्रोमो अलग तरीके के प्रमोटर्स होते हैं। जैसे पहला है हमारा यहाँ पे दैट इज ओकेजनल प्रमोटर। तो ओकेजनल का मतलब क्या होता है ना कि जैसे आ, वो प्रमोटर एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, उसने बोला कि भाई जब बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा, आ, आ, मतलब जब बिजनेस स्टार्ट हो जाता है, जैसे मान लो कि हम तीन चार लोग थे तो सारा मेन काम मैं ही देख रहा हूँ, बाकी के दो लोग बोले कि भाई तुम स्टार्ट कर, बिजनेस चलेगा, हम आएंगे, हम तुम्हें तुम जो भी जरूरत होगी हम प्रोवाइड कर देंगे। तो ऐसे लोग ओकेजनल प्रमोटर होते हैं, मतलब वो फुल टाइम बिजनेस में इन्वॉल्व नहीं है, ओकेजनली कभी कभी कुछ आया, कभी काम करा दिया आपका। Then we have professional professional promoters. अब जैसे देखो शार्क टैंक इंडिया में जो अश्नीर ग्रोवर था, शायद मुझे नाम कन्फ्यूजन है, तो वो क्या था, भारत पे का उसे फाउंडर बनाया गया। फिर वो कोई और बिजनेस का आ, किसी और कोई आदमी बिजनेस का आइडिया लेकर आया उसके पास, तो उसने एक और बिजनेस स्टार्ट किया, तो वो प्रमोटर है, वो फुल टाइम प्रमोटर है, वो बिजनेस बनाएगा, उसको सेटअप करेगा, लॉन्च करेगा, सब काम कर दिया, उसके बाद बिजनेस को फिर वो दे दिया, मतलब अब प्रमोटर के पद से अपना मतलब हट गया। मतलब किसी को जैसे मान लो कि मुझे बिजनेस करना, मुझे पता नहीं है, मैंने आप में से किसी एक आदमी को पकड़ा, आप एक्सपर्ट थे, आपने मेरे बिजनेस को क्रिएट करने में काफ़ी हेल्प किया, सब कुछ हो गया, फिर आप किसी और बिजनेस को हेल्प कर रहे हो, तो आप प्रोफेशनल प्रमोटर कहलाओगे। Mostly they promote the business enterprise and then pass on their management to shareholder और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। यही बात मैं आपको भी एक्सप्लेन कर रहा था, ठीक है। तो इनका काम क्या है, मतलब ये बिजनेस को प्रोफेशनली इसमें फुल टाइम इनका जॉब होता है।
ठीक है। Then we have financial promoters. The main job of such promoter is to float new companies during favorable condition in the security market. The main objective is to make use of favorable investment climate to earn profit. अब मेरा बिजनेस चला, अब आप ये सब जो सिक्योरिटी मार्केट है तो यहाँ पे पब्लिक लिमिटेड कंपनी की बात हो रही है जिनका शेयर मार्केट में होता है, तो वो चूंकि फाइनेंस के एक्सपर्ट होते हैं तो किसी कंपनी को फाइनेंशियली काफ़ी ग्रो करने में वो हेल्प करते हैं कि कैसे आपको और ज़्यादा पैसा मिल सके, कैसे आपका इन्वेस्टमेंट बढ़ सके, कैसे आपकी शेयर की वैल्यू इंक्रीज कर सके। तो ये लोग क्या कहलाते हैं, financial promoters. Then we have technical promoters. So they are expert in technical matters. They make use of their specialized knowledge and training in promoting new business ventures. Areas of their expertise may relate to law, engineering, consultant, architects. Such promotions, such promoters are given fees to their consultancy services. अब जैसे मान के चलो कि मैं अगर पढ़ाता हूँ, मुझे टीचिंग का बिल्कुल आइडिया है कि टीचिंग में कैसे काम क्या होता है, कैसे ऑनलाइन सेटअप करना है, कैसे वीडियो एडिटिंग करनी है, कैसे रिकॉर्ड करना है। तो आपको मान चलो कि आपको, अ, कोई एक्सपर्ट आदमी चाहिए था, आपको इन चीज़ों को आइडिया नहीं है, मैं आता हूँ, मैं आपको हेल्प करता हूँ इस सब चीज़ों को सेटअप करने में, तो मैं कैसा प्रमोटर कहलाऊंगा, technical promoter. Clear. Then we have specialized institutions. These institutions float new business enterprises either of their own or by collaborating with other entrepreneurs. Example of such entrepreneurs are IDBI, Industrial Development Bank of India, NIDC, and other financial institutions which provide financial aid and guidance in launching new ventures. अब जब नए वेंचर्स को लॉ-, नए बिजनेस इंटरप्राइजेज लॉन्च होते हैं तो इडबी तो गवर्नमेंट, अ, रजिस्टर्ड संस्था है ना, तो वो उनके साथ कोलैबोरेट करेगा कि आपको फाइनेंशियल एडवाइस चाहिए या आपको किसी और के साथ टाई अप करना है, तो वो उनको उस, उस मतलब जो भी उनका pro-, पर्टिकुलर प्रॉब्लम होगा उसको वो सॉल्व करने में हेल्प करते हैं। और चूंकि स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशंस हैं, गवर्नमेंट इनको इसी काम के लिए बनाया है, इसलिए ये इस कैटेगरी में आते हैं। I hope you have understood this concept. Then we have government. देखो कई बार गवर्नमेंट भी एज ए प्रमोटर काम करती है, ठीक है। A large number of business enterprises have been floated by the government in the public and joint sector to carry various types of business activity. तो गवर्नमेंट भी एज ए प्रमोटर काम करती है क्योंकि गवर्नमेंट के पास तो भाई अनलिमिटेड रिसोर्सेज है। Clear. Political promoters. Such promoters may be MP, MLA or other important political leaders. In collaboration with specialists make an attempt to enrich their areas influence. Their political linkage help them in their mission. अब जैसे गोरखपुर का ही बात ले लो, तो यहाँ पे, अ, योगी जी, अ, काफ़ी काम करते हैं, काफ़ी सारा डेवलपमेंट किए, तो उनका इन्फ्लुएंस है। तो यहाँ पे, अ, जो भी कोई प्राइवेट, अ, अगर कोई, अ, अ, प्राइवेट बिजनेस हो रहा होगा या आप गिड़ा की बात कर लो, तो वहाँ पे लोगों को इनकरेज करना कि आप आइए काम कीजिए, हम आपको हेल्प करेंगे, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। तो इस तरीके से क्या होता है, पॉलिटिकल, अ, लोग एम पी एम एल ए भी प्रमोटर्स बन जाते हैं और वो बिजनेस को ग्रो करने में हेल्प करते हैं, ताकि जैसे क्या हो हमारे एरिया का डेवलपमेंट हो। देखो, अ, योगी जी ने गोरखपुर को ट्रांसफॉर्म कर दिया, आप देख लो रामगढ़ ताल का एग्जाम्पल देख लो, कितना उसको मतलब सुंदर बना दिया। तो ये कहलाता है आपका पॉलिटिकल promoters. Clear.
चलो अब अगला टॉपिक है हमारा, that is position of a promoter. एक प्रमोटर का क्या पोजीशन होता है, आखिरकार उसका क्या इंपॉर्टेंस होता है, ठीक है। देखो, promoters are the agents and trustee of the business enterprise. They give birth stand in a fiduciary relationship to the company and its shareholder. देखो प्रमोटर क्या था, एजेंट होते हैं बिजनेस के, वो एजेंट है, ट्रस्टी होते हैं, मतलब उन्होंने बिजनेस को क्रिएट किया है, सारा प्रोसेस तो उन्होंने ही किया है। They are personally liable for all contracts made on the behalf of the company before its incorporation. देखो बिजनेस जब, अ, एक होता है आपका, अ, कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस, एक होता है इनकॉर्पोरेशन। तो देखो इनकॉर्पोरेशन होता है जब पेपर वर्क किसी कंपनी का पूरा हो जाए, अप्रूव हो जाए, तो वो इनकॉर्पोरेशन कहलाता है। तो इनकॉर्पोरेशन, इनकॉर्पोरेशन से पहले तक देखो कि प्रमोटर को हमने हायर किस लिए किया था, क्यों रखा था उसे, क्योंकि बिजनेस का हमारा आइडिया है, उसको आप प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दो, आप उसको सक्सेसफुली लॉन्च कर दो। तो इनकॉर्पोरेशन से पहले तक का जितना भी काम होता है वो चूंकि प्रमोटर ने किया है तो वो उसके लिए पर्सनली लाइबल होता है। अब जहाँ पे पर्सनली लाइबल हो गया, आपने पढ़ा होगा, तो उसकी लाइबिलिटी भी क्या हो जाती है, अनलिमिटेड। लेकिन कितने पार्ट तक के लिए, इनकॉर्पोरेशन, कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस के बाद लाइबिलिटी फिर जो मैनेजमेंट होंगे, जो उनके, अ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे, उनकी हो जाएगी। Clear. They are also liable for the statement made in the company prospectus. तो कंपनी का जो प्रॉस्पेक्टस होगा, क्योंकि प्रॉस्पेक्टस क्या होता है आपको पता है, एक पब्लिक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें सारी बातें होती हैं कंपनी के बारे में लिखी हुई, तो वो भी ऑब्वियसली प्रमोटर नहीं बनाया होगा, तभी तो उसने पैसे रेज किए होंगे। तो प्रॉस्पेक्टस में लिखी बातों के लिए भी कौन लाइबल होगा, प्रमोटर ही लाइबल होगा। No secret profit can be earned by the promoters, nor they can dispose of the asset of the company as their personal property. In case the death or insolvency, even the personal property of the promoters be, may be utilized to pay the debts of organization. तो मैंने भी आपको बताया चूंकि उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है, तो अगर कोई डेप्ट है, कोई लोन लिया है, तो, तो भाई उसको रिपे करने में उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी को भी बेच दिया जाएगा। तो ये उनकी, इनका एक पोजीशन होता है, ठीक है। आप यहाँ पे एग्जांपल देखो, यहाँ पे सीक्रेट प्रॉफिट लिखा होता है, तो सीक्रेट प्रॉफिट क्या होता है आइए उसको समझते हैं। A promoter could enter into a contract with a supplier. मान लो किसी कंपनी का कोई प्रमोटर है और उस कंपनी में कोई सप्लायर है जो रॉ मटेरियल को सप्लाई करता है। अब क्या होता है कि प्रमोटर सप्लायर से मिल गया कि आप पचास रुपये में सामान दे रहे हो, आप तीस में मुझे दो, मैं कंपनी में पचास का ही दिखाऊंगा खरीद हुआ है, क्योंकि उनका कॉन्ट्रैक्ट है तुम्हारा, मतलब उसने डील किया है तीस में, लेकिन कंपनी में वो दिखा रहा है कि मैं इस आदमी से पचास रुपये में खरीद रहा हूँ। तो ये चीज़ का इन्फॉर्मेशन सिर्फ उस प्रमोटर को होगा, ठीक है। उसी तरीके से फिर उसने क्या किया, फिर उस कंपनी को उसने बीस रुपये के घाटे पे सामान वो खरीद रही है और ये बीस रुपये प्रॉफिट किसे हो गया, प्रमोटर को हो गया। उसी तरीके से ये चीज़ इनसाइडर ट्रेडिंग वगैरह में भी होता है कि कंपनी की वैल्यू बढ़ने वाली है, घटने वाली है, ये इन्फॉर्मेशन प्रमोटर्स को पहले उनके पास ही होता है, तो वो उसको यूज करके अपना कोई गेन ना क्रिएट कर लें, ठीक है। तो ये कराता है आपका सीक्रेट प्रॉफिट, और ये चीज़ पूरी तरीके से बैन है, ठीक है।
अब इम्पोर्टेंस और function of promotion, promoter, promotion में क्या क्या फंक्शन है जो हम लोगों ने फर्स्ट स्लाइड में देखा था। देखो दो फंक्शन है, प्रोसीड्यूरल फंक्शन और लीगल फंक्शन। अब एक एक करके दोनों को डिटेल में हम पढ़ेंगे। तो प्रोसीड्यूरल फंक्शन ये ऑलरेडी चूंकि मैं डिटेल में पहले ही बता चुका हुआ हूँ, इसलिए बस अब यहाँ पे मैं ज़्यादा डिटेल में समझाऊंगा। Selection of the line of business, मतलब हम क्या बिजनेस में हम इंटर करना चाह रहे हैं, हम क्या करना क्या चाह रहे हैं, उस चीज़ का सिलेक्शन। अगेन इसको करने के लिए रिसर्च करने होते हैं, ये भी हम लोग पहले ही देख चुके हुए हैं। देन है साइज ऑफ द यूनिट, कि हम बिजनेस का स्केल हमारा कितना बड़ा होगा, कितना बड़ा प्लांट की हमें आवश्यकता है, हम जो बिजनेस करना चाह रहे हैं। देखो अगर आप जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर से बनाने वाले के काम कर रहे हो तो काफ़ी लार्ज स्केल रहेगा, कोई आप ऑनलाइन बिजनेस करने का सोच रहे हो तो बिल्कुल रिलेटिवली स्मॉल चाहिए होगा। तो ये कहलाता है हमारा साइज ऑफ द यूनिट। वो डिपेंड करेगा आपका बिजनेस का नेचर कैसा है, आप किस तरीके का प्रोडक्ट आप लॉन्च करने वाले हो। क्लियर। देन लोकेशन, बिजनेस का लोकेशन कहाँ रहेगा, मेन मार्केट में रहेगा, कहाँ रहेगा, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है तब तो आपको टाउन के बाहर में सेटअप करना पड़ेगा, ठीक है। देन चॉइस, ये भी हम लोग पढ़ चुके हुए हैं। फाइनेंशियल प्लानिंग कि कितना पैसा की हमें आवश्यकता है, हम पैसा को डेप्ट से रेज करेंगे, डेप्ट फंड से या इक्विटी से, क्लियर। तो ये सब बातें हमारी प्रोसीड्यूरल फंक्शन में इंक्लूड की जाती हैं। देन प्लांट का लेआउट कि भाई प्लांट में तो मशीन्स चाहिए होंगे, इक्विपमेंट चाहिए होंगे, सारी चीज़ें चाहिए होंगी, सबको कैसे हम काम करेंगे। आप जैसे देखते हो कि कई बार आप डिस्कवरी चैनल में भी देखते होंगे कि प्लांट है, मशीन सेटअप हुई है, यहाँ से यहाँ मशीन जा रहा है, एक बेल्ट की तरह कन्वेयर बेल्ट बना हुआ है, वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो रहा है, यहाँ से एक सामान निकला वो वहाँ गया, लेबर वहाँ खड़ा है, मतलब ये पूरा लेआउट इंटायर सिस्टम काम कैसे करेगा, ठीक है। तो ये बनवाना। देन टैक्स प्लानिंग, भाई टैक्स भी तो देना पड़ेगा ना, जीएसटी में रजिस्ट्रेशन चाहिए, कस्टम ड्यूटी में अगर आप बाहर से इंपोर्ट एक्सपोर्ट करोगे तो फिर कस्टम ड्यूटी भी आपको पे करनी पड़ेगी, तो जो भी टैक्स है, इनकम टैक्स है, टीडीएस आपको देना पड़ेगा, तो इन सभी चीज़ों की प्लानिंग भी हमें करनी पड़ेगी, तो वो होता है टैक्स प्लानिंग में include. Clear. Then we have legal formalities. देखो तो लीगल फॉर्मेलिटीज़ में दो ही पॉइंट होती है, एक है प्रिपरेशन ऑफ डॉक्यूमेंट। आपने ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा, इलेवेंथ में भी पढ़ा होगा कि एक डॉक्यूमेंट होता है हमारा मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, जो सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है। इसी मेमोरेंडम डॉक्यूमेंट में जो बातें लिखी हुई हैं उसी आधार पे हम कंपनी को क्रिएट करते हैं। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में बहुत सारे क्लॉजेज वाले डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जैसे मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ, name clause, situation clause, liability clause, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्लॉज, ऑब्जेक्ट क्लॉज, तो ये सब क्लॉज होते हैं। एक कंपनी मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के ही बातों से बंधी होती है, वो ऐसा कोई भी काम नहीं कर सकती है जो उसकी मेमोरेंडम में ना लिखा हुआ हो। अगर वो कुछ भी काम एक्स्ट्रा करती है तो उसे लीगल माना जाएगा और उसके ऊपर लीगल एक्शन किया जाएगा। Then we have article of association. Article of association क्या होता है कि बिजनेस के बिजनेस को हम रन कैसे करेंगे, लोगों को हायर कैसे करेंगे, सैलरी कितना मिलेगा, मतलब बहुत सी बातें जो रूल्स, जो डे टू डे अफेयर्स को हम कैसे बिजनेस में हैंडल करेंगे, वो सब बातें आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में मेंशन होती हैं। देन भाई बिना डायरेक्टर के तो कंपनी बनेगी नहीं, तो डायरेक्टर्स जो हैं वो अपनी सहमति से, उनका कंसेंट कि हाँ भाई हम अपनी सहमति से बने, हमें कोई किसी दबाव में डायरेक्टर नहीं बनाया गया हुआ है, उनका रिटर्न सिग्नेचर चाहिए होगा, बिना उसके तो खैर कंपनी भी नहीं बनेगी आपकी, तो डायरेक्टर्स का कंसेंट भी चाहिए होगा। देन एक स्टैचुरी डिक्लेरेशन कि मैं जितनी बातें लिख रहा हूँ ये मैंने पूरी वेरीफाई कर ली है, इसमें किसी तरीके की त्रुटि नहीं पाई गई है, अगर कोई त्रुटि पाई होती है तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी और हम उसके लिए लाइबल होंगे। तो ये कहलाता है स्टैचुरी डिक्लेरेशन। ये आपको डिक्लेरेशन देना पड़ता है कि सब चीज़ें आपने आ, सही की हैं। देन उसके बाद इन सभी डॉक्यूमेंट को हम क्या करते हैं, registrar of the company ROC होती है उसके पास फाइल करते हैं। ठीक है, देखो ये चीज़ें तब है जब आप कंपनी बना रहे हो। अगर आप अपने सिंपल स्मॉल इसको ये सोल प्रोप्राइटरशिप जैसा बिजनेस बनाया तब वहाँ पे ये सब चीज़ें आवश्यकता नहीं पड़ती हैं। देन डॉक्यूमेंट को फाइल करना, क्योंकि जब आप फाइल करोगे तभी तो आपको सर्टिफिकेट्स मिलेंगे, certificate of incorporation, certificate of commencement of business, clear. और जो भी फीस लगेगी रजिस्ट्रेशन की आपको वो भी पे करनी पड़ेगी, क्लियर। देन उसके बाद क्या होगा, जब सब काम हो जाएगा तो फिर आपको क्या होगा, नेम अप्रूवल होगा ना भाई। आप सपोज मैंने नाम लिखा सनत लिमिटेड, तो नेम अप्रूवल में भी क्या होता है, प्रोसेस होता है। क्या प्रोसेस होता है कि आप जो नेम लेना चाह रहे हो उस नेम से मैचिंग करने वाली कोई कंपनी ऑलरेडी नहीं होनी चाहिए, तो नेम यूनिक होना चाहिए। तो नेम का अप्रूवल लेना कि हाँ ठीक है, मतलब उसके उसमें बहुत सारा क्लॉज है, मैं ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं बताऊंगा कि कोई आप एज नेशनल एम्बलम वगैरह आप यूज़ नहीं कर सकते हो, अशोका चिन्ह आप यूज़ नहीं कर सकते हो, तो उसका एक पूरा सेपरेट टॉपिक है जो आपको बिजनेस कंपनी एक्ट अगर आप पढ़ोगे तो उसमें आपको पढ़नी है चीज़ें। देन जब सब जब आरओसी के पास डॉक्यूमेंट आप भेजोगे तो आरओसी उस चीज़ को वेरीफाई करेगा और आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कि अब आपका बिजनेस इनकॉर्पोरेट हो चुका हुआ है, अब आप आगे का प्रोसेस काम करना स्टार्ट कर सकते हैं, क्लियर। देन अगर आप सपोज शेयर मार्केट में भी अपने शेयर को लिस्ट कराना चाहते हैं तब फिर सेबी की गाइडलाइंस है। सेबी क्या होता है, तो securities exchange board of India, तो उसके पास आपको अपना रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है, अपने कंपनी को लिस्ट कराना पड़ता है कि आपके शेयर्स मार्केट में आ जाएंगे। ये क्यों ज़रूरी है, क्योंकि सपोज आपने फाइनेंस, आपने इक्विटी आपने यूज़ किया कि मैं इक्विटी शेयर इशू करूंगा, मैं पैसे जो रेज करूंगा वो इक्विटी के माध्यम से, तब तो फिर आपको आ, सेबी से आपको परमिशन लेना पड़ेगा ताकि आपके शेयर्स स्टॉक एक्सचेंज में अवेलेबल हो सकें। उसमें फिर क्या होता है, क्योंकि फिर आप जनरल पब्लिक से डील करते हो तो प्रॉस्पेक्टस वगैरह होते हैं, उसमें भी काफ़ी टेक्निकल प्रोसेस होता है, तो वो सारी बातों आप डिस्क्लोज करते हो कि हमने सब कुछ प्रॉस्पेक्टस सही से इशू किया है, हमने शेयर वगैरह सही, हमारे शेयर्स ऐसे रहेंगे, हमारी कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है क्या है, ये सब बातें उसमें मेंशन करनी पड़ती हैं। वो कंप्लायंस, वो बातें आपने फॉलो किया, वो डॉक्यूमेंट आप सभी के पास दोगे, सभी उसको वेरीफाई करेगा, देन आपको वो अलाउ करेगा, आप अपने शेयर्स मतलब आपके शेयर्स फिर आपके स्टॉक एक्सचेंज में अवेलेबल हो जाएंगे ट्रेडिंग करने के लिए, क्लियर।
चलो, तो मेरे ख्याल से ये सब चीज़ें आप समझ गए होंगे। अब हमारा अगला टॉपिक है कि एक अगर हम बिजनेस चाहते हैं कि देखो प्रमोशन हम क्यों कर रहे थे, ताकि हमारा बिजनेस बन सके, ठीक है, लेकिन बिजनेस सक्सेसफुली हमारा रन करेगा तो उसके लिए क्या-क्या पॉइंट्स की आवश्यकता पड़ती है। देखो उसमें कि सबसे पहले कि आपका objective, goal, motive clear cut होना चाहिए, प्रैक्टिकल भी होना चाहिए कि भाई लोगों को आवश्यकता है तभी वो चीज़ चलेगी। Then efficient performance of the procedural function. अभी हमने क्या पढ़ा था, प्रोसीड्यूरल फंक्शन हमने ऊपर में देखा था, ठीक है। तो उनको सक्सेसफुली, अगर आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा होगा तो मैं आपको फिर से दिखा सकता हूँ। ये रहा, ये सारे हमारे प्रोसीड्यूरल फंक्शन थे, selection of line of business, size of the unit. तो ये प्रोसेस अगर हम सक्सेसफुली अच्छे से हमने उसको सेट कर लिया, ठीक है, तभी हमारा बिजनेस सक्सेसफुली रन कर पाएगा। क्योंकि प्रोसीड्योर फंक्शन ही क्या होता है जो बिजनेस को चलाता है। लीगल फंक्शन तो आपने बार करके छोड़ दिया, अब तो वो अगले साल के लास्ट में होगा, लेकिन throughout the year, throughout the financial year, throughout the assessment financial year he accounting year, आपका बिजनेस चलाने के लिए आपको प्रोसीड्यूरल फंक्शन को सही से फॉलो करना पड़ेगा। देन बिजनेस का planning, planning is the most important thing, क्योंकि प्लान करोगे क्या अचीव, गोल टारगेट अचीव करना चाह रहे हो, तभी तो आप उसको, उसके, उसको अचीव करने के लिए आप अपने रिसोर्सेज को लगाओगे। Then we have effective organizational structure, organization का स्ट्रक्चर। अब ये आप ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस में आपने पढ़ा होगा, वहाँ से चीज़ें आ रही है, ठीक है। अलग अलग डिवीजन बनाने होंगे आपको, उस डिवीजन में अलग अलग लोग लगाने होंगे, उन्हें एक्सपर्ट, मतलब उस हिसाब से आपको टैलेंटेड लोग, एक्सपर्ट लोग, कीवर्ड मुझे याद नहीं आ रहा, उसका एक नाम है आपका, it is not coming to my mind right now, but मैं आपको बता दूंगा लेटर ऑन, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रक्चर को सक्सेसफुली क्रिएट करना पड़ेगा, और वहाँ पे आप जितने डिवीजन बनाओगे, जो भी फंक्शनल डिपार्टमेंट बनाओगे, उसमें आप स्पेशलाइज्ड लोगों को, स्पेशलाइजेशन ऑफ वर्क कंसेप्ट को आप यूज़ करोगे और स्पेशलाइज्ड लोगों को लगाओगे, ठीक है, तो आपका ऑर्गेनाइजेशन सही से काम कर पाएगा। Then proper consultancy, direction and coordination of activities. देखो बिजनेस को तो सही से आपको चलाना होगा, यहाँ पे बात की जा रही है डायरेक्टिंग फंक्शन की। बिजनेस को अच्छे से डायरेक्ट करना पड़ेगा, कोऑर्डिनेशन की जरूरत पड़ेगी, डायरेक्शन की जरूरत पड़ेगी, मोटिवेशन, मोटिवेट करना पड़ेगा, तभी बिजनेस सक्सेसफुली रन करेगा। Then efficient production planning and control. Business में प्रोडक्शन, प्रोडक्शन क्या होना चाहिए, इफिशियंट। आपने पढ़ा था कि इफिशियंट एक बिजनेस ट्वेल्थ बिजनेस इलेवेंथ नहीं ट्वेल्थ में टॉपिक था आपका इफिशियंसी और एक वर्ड था मुझे ध्यान में नहीं आ रहा, तो हम उसमें पढ़ते थे कि ये ये किसी गोल टारगेट को कम से कम रिसोर्स में करना, और दूसरा होता है कम से कम टाइम में ही करना। तो इफिशियंसी का और इफेक्टिवनेस, ठीक है, तो इफेक्टिवनेस और इफिशियंसी, इन दोनों चीज़ों को आपको यूज करना पड़ेगा। कम से कम समय में हमारा काम हो जाए और कम से कम संसाधन यूज करके हम अपने गोल टारगेट को अचीव कर लें, तभी आपके रिसोर्सेज की बचत हो पाएगी, तभी बिजनेस में आपका कॉस्ट कम लग पाएगा, तभी बिजनेस आपका ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर पाएगा।
मार्केटिंग के बिना तो बिजनेस आपके प्रोडक्ट कस्टमर तक तो पहुंचेंगे नहीं, तो मार्केटिंग भी आपको अच्छे से करना पड़ेगा। देन डायनामिक मैनेजमेंट, तो मैनेजमेंट डायनामिक मतलब क्या हो गया, जो परिवर्तनशील है, जो बदल रहा है। देखो बिजनेस आप कर रहे हो, बिजनेस कभी भी एक जैसा नहीं होता है, बिजनेस चेंज होते रहता है। चेंज होने का ही नाम है क्या है, बिजनेस। तो बिजनेस चेंज होगा तो बिजनेस में जो चेंजेज आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग हमें अपने प्रिंसिपल्स में, अब हमें अपने आप में भी चेंज करना पड़ेगा, कंपनी के गोल टारगेट में। तो इसके लिए डायनामिक होना बहुत ज़रूरी है। तो मैनेजमेंट का डायनामिक होना बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। Then we have human relations approach, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन में आपका जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उसमें आपका ह्यूमन मेन भी आपके हैं, जो वर्कर्स हैं, तो उनके साथ अच्छे से आपका कोऑर्डिनेशन होना, टॉप लोअर मिडिल सब जगह आपके लोग हैं, तो सबके साथ रिलेशंस हमारे काफ़ी बेटर हो सकें, लोगों के रिलेशंस बेटर हो सकें, तो उसके लिए ह्यूमन रिलेशंस अप्रोच भी हमारे काफ़ी बेटर होने चाहिए। देन रिसर्च एंड डेवलपमेंट, आप मार्केट में अपने प्रोडक्ट पर रिसर्च कर रहे हो, आप मार्केट को आइडेंटिफाई करो, रिसर्च करते रहो कंटिन्यूसली, क्या बदल रहा है, हम नया प्रोडक्ट क्या लॉन्च करेंगे, क्योंकि रेगुलर एक ही प्रोडक्ट यूज़ करते करते क्या होता है, फिर कस्टमर बोर हो जाते हैं, फिर वो दूसरा प्रोडक्ट ट्राई करना चाहते हैं। और अगर ऐसा हो गया कि कोई दूसरी दूसरा कंपटीटर आ गया मार्केट में, उसने कोई दूसरा प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया, तो कस्टमर के छूट जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो ये आर एन डी आपको करते रहना पड़ेगा कंटिन्यूस, जब तक बिजनेस है तब तक आपको रिसर्च और नए नए प्रोडक्ट, नए नए इंप्रूवमेंट आपको करते रहने पड़ेंगे, ठीक है, तभी आपका बिजनेस सक्सेसफुली लंबे समय तक चलेगा। और इसी के साथ ये सेशन यहीं पे समाप्त होता है, और आई होप आपको टॉपिक अच्छे से समझ में आएंगे। और इसके बाद मैं इसका एमसीक्यू का सेट भी डालूंगा, मैं एमसीक्यू क्वेश्चंस पे डिस्कस करूंगा। मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे कुछ बच्चों के साथ डिस्कस किया था, उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। तो अगर आपको भी चाहिए होगा तो आप कमेंट में रिप्लाई करना, हम उसको फिर आपको ऐड कर देंगे उसमें, ठीक है। तो चलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।